हेलो दोस्तों online study point में आपका स्वागत है और आज साथ जिन्वरी का जो NTVC exam है उसकी first shift का analysis हम करने वाले हैं सारे ही कोशन जो कि आज के exam में पूछे गए हैं GKN current affairs के उनको extra information के साथ हम आज की वीडियो में analyze करने वाले हैं वीडियो आने वाले उन सभी students के लिए बहुत ज्यादा important है जिनका जो exam है वो जो अगली shift में भी है और आने वाले days में भी है पर भी follow कर सकते हैं तेलिग्राम लिंक से अगर आप जोई नहीं कर पा रहे हैं तो टेलिग्राम पर डिरेक्ली जाकर आप online study point सर्च कीज़ेगा वहाँ पर जो है आप आराम से जोई कर पाएंगे आपकी जो NTPC की preparation है उसके लिए एक special channel बनाया गया है that is my exam जिस पर सारे ही important topics की video daily upload की जा रही है जल्दी से जाकर चैनल को subscribe के लिजए description में link है इसके लावा जिस किसी भी topic पर आप लोग video चाहते हैं जरू बताइएगा next जो हम उस topic पर video बनाएंगे इसके लाव जो railway special ebook है for rb ntpcn group d जिसमें 7600 plus questions है जिसमें आपका static gk, general science and current affairs पुरा 2020 का cover हो जाता है जितने भी analysis मैंने कराएं हैं वो सारे questions आपको पीडियाइफ में मिलने वाले हैं अगर अभी तक भी आपने preparation start नहीं की है और आप सिर्फ इस pdf से अपनी static portion की preparation करते हैं तो यह आपको बहुत जादा help करने वाली है सिर्फ पर सिर्फ 49 rupees में डिस्क्रिप्शन में लिंक है आप जाकर किसे purchase कर सकते हैं हम देखेंगे हमारा पहला question 2021 में ओलंपिक खेलों का origin किस देश में होगा so 2021 में जो की 2020 में होने वाला था but due to the coronavirus यह जो है पोस्टपॉर्ण कर दिया गया स्थागित कर दिया गया अब इसका origin कहां पर होने वाला है तोक्यो जपान में इसके लावा यह जो है summer olympic है यह भी आपको याद रखना है नाइक्स त्रम गोशन देखेंगे पुस्तक जो है कौन सी origin of species काफी जागा important है जो हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इसके बार में पढ़ते हैं origin of species जो बुक है इसके लेखक कौन है राइटर है इसके चार्ल्स डार्विन चीक है अगला कोशन जो कि डेली पूछा रहा है लगभग लगभग बहुत बार NDPC ने पूछ लिया है युनिसेफ का मुख्याले कहां पर स्थेत है तो युनिसेफ मडेली आपको बढ़ा रही हूं युनिसेफ युनाइटेड नेशन्स चिल्जन्स इमर्जेंसी फंड इसका जो मुख्याले है सिच्चुएटेड है न्यू यॉक में नेक्स हम बात करेंगे अहसायोग आंदु युनिसे स्थागित कर दिया था सो नेक्स्ट कोशन हम देखेंगे तांसीन का मकबरा कहां पर स्थेत है तांसीन जो कि अकबर के नवरतनों में से एक ठीक है इनका जो ओरिजिनल नाम था वो क्या था रांतनु पांडे था और कंठ वरन विलास की उपादी ने अकबर के द् बारे में और आज पहला पूछ लिया गया 1974 में हुआ था ठीक है पहला पर्मानु परिक्षन पोखरण में और नाम क्या था स्माइलिंग बुद्धा नाम था अप्रिशन का प्रधानमंत्री का हुंते उस समय तो इंदिरा गांधी थी और दूसरा हुआ था 1998 में हुआ था अप्रिशन शक्ति उसका नाम था प्रधानमंत्री का हुंते उस समय तो अटल विहारी वाजपाई जी थे WCCB का फुल फॉर्म क्या है सो WCCB का फुल फॉर्म है Wildlife Crime Control Bureau और इसका जो हेड़क्वार्टर है situated है New Delhi में और 2006 में इसको establish किया गया था नेक्स जो UNSC है favorite topic बन गया है एंटीपिसी के लिए daily आहां से question मन रहा है United Nations Security Council में आस्थाई सदस्यों की संख्या कितनी है तो इसमें आस्थाई सदस्यों की संख्या है 10 और इस सदस्यों हैं 5 जो कि मैं आपको डेली बताती हम जूनके पास veto power है तो total कितने हो गए है कभी total प पेस में तो गांधी इर्विन समझता किस समयलन है आ भाग लिया था तो मार्च में महातमा गांधी और लौड's के बीच यो है पैक्ट साइन हूआ था 2030 में एशिन फुटबॉल कुप का आयम जन कहां पर होगा तो 2023 में यानि 2023 में जो एशिन फुटबॉल कप है इसका आजन होगा चाईना में N.E.F.T का फुल फॉर्म पूछा गया National Electronic Fund Transfer जो है N.E.F.T का फॉल फॉर्म है इसके अलावा बहुत दिन पहले कोशिन पूछा गया था I thought 38 डिसामबर को स्वार्णिम चतरबुच योजना क्या है ठीक है ना गोल्डन कॉड़र लिटल स्कीम पूछे गई थी इसमें मैंने आपको बताया था कि अटल फिहरी वाजपेजी के टाइम पर यह शिरू हुई थी यह जो है एक हाईवे बनाया था हमारी चार मेजर सिटीज हैं उनको कनेक्ट करता हुआ तो मैंने आपको चारो सिटीज के नाम भी बताये तो आज पूछ लिया गया है वह चार सिटीज कौन कौन सी है तो डिल्ली मुंबई चैन्नई एंड कोलकाता ठीक है बिहार के मुख्यमंत्री पूछे गए तो नितिश कुमार जो है बिहार के मुख्यमंत्री है कैपिटल क्या है पटना है फागु चोहान जो है गवर्नर है ठीक है तेरा दिनों में 50 मिलियन डाउनलोड का रिकॉर्ड बनाने वाला एप्लिकेशन कौन सा है तो यह है अरोग्य सेतु एप और नेक्स अगर कोशन बन जाए अरोग्य सेतु से किसके ब्रैंड अमबसेजर कौन है तो आजा देव गन है ठीक है गॉर्मनेंट ऑफ इंडिया का यह एप्लिकेशन है राश्टपती रामनात कोविन भारत के कौन से नंबर के राश्ट्रपती है ठीक है तो वराजो हमारे प्रेजेंट है रामनात कोविन जी भारत के चौदवे नंबर के जो है राश्ट्रपती है ठीक है पहले कौन थे डॉक्टर रजेंद्र प्रशाद थे पुमा की brand ambassador कौन है तो ये हैं करिना कपूर, सारे ही brand ambassador मैंने अल्रेडी cover करवाये हुए है क्लोरीन की परमानु संख्या पूछी गया, atomic number of chlorine पूछा गया है तो आंसर है 17 और अगर इसका पूछ लिया जाए कि sign क्या है कैसे denote करते हैं तो इसको C, L से denote करते हैं भार्तिय राष्ट्री Congress, एंडिया National Congress से बिलकुल बार बार कोशन पूछ जा रहे हैं इसके पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो आंसर है बद्रुदीन तयब जी जो की 1887 में बने थे ठीक है मैं बात करूँ इसकी स्थापना 1885 में हुई थी ए ओ हुम के द्वारा की गई थी पहला जो सेशन है वो कहां हुआ था मुंबई में हुआ था 1885 में हुआ था उसके अध्यक्ष कौन थे WC वनर जी व्यमेश चंद्र वनर जी वायू प्रदूशन मानव के किस तंत्र को प्रभावित करता है तो जो एर पॉल्यूशन है यह हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम यानि कि श्वशन तंत्र को सबसे जादा प्रभावित करता है next question हम देख लेंगे ATM का full form क्या है सभी लोग ATM यूज करते हैं तो definitely सभी को full form भी बता होगा Automatic Tailor Machine जो है full form है ATM का अगला कोशन हम देख लेंगे कुछी पुड़ी कहां का नत्य है तो यह कोशन भी आई थिंक दूसरी या तीसरी बार पूछा गया है तो कुछी पुड़ी जो है आंधरपरदेश का नत्य है और आंधरपरदेश से आपको याद क्या रखना है वाय देखिए जारखन की गवर्नर है द्रोबदी मुर्मू, Capital है यहां की राची और है में सोरेन की यहां की सीम है विश्व पुस्तक दिवस कब मनाया जाता है तो विश्व पुस्तक दिवस मनाया जाता है 23 अप्रेल को तो इंकर इम्पॉटेंटन डेस से बी कोशन आ रहे हैं क कर लिजे इसके लाब रॉलेट एक्ट से भी काफी बार-बार कोशन आ रहा है तो रॉलेट एक्ट हम देखेंगे 1919 में आया था ठीक है इसी की वजासे जो है जलिया वाला वाग हत्याकान जो है हुआ ठीक है अगला और लास्ट कोशन हम देखेंगे खिलाफत आंदुलन का ने प्रत्व है यह अली ब्रदर्स के द्वारा किया गया था शौकत अली एं मुहम्मद अली के द्वारा 1919 में और बाद में ही इस आंदुलन को मर्च कर दिया गया था इंदी नौन कोपरेशन मुव्मेंट सो गाइस यह जो थी हमारी आज की वीडियो थी सारे ही इंपोर्टन क इंडिया के और उनके स्टेट्स के वह अल्रेडी मैंने कवर कराएं हुए हैं आप जाकर के वीडियो देख सकते हैं सीम और गवर्नर से भी बार बाया कोशन बन रहा है तो यह टॉपिक आपके लिए बहुत इंपोर्टन हो जाता है इसके अलावा मैं बात करूँ फुल इसके अलावा इंडियानेशनल कॉंग्रेस से उसके जो सेशन हैं उनसे काफी कोशन बने इस्थापना किसने की कब हुई पहले अध्यक्ष कौन थे ठीके ना पहले मुस्लिम अध्यक्षन में देख लिए बदरुदीन तयब जी है पहली महिला अध्यक्ष कौन थी तो एनी बाइसजर बहुत इंपॉटन है लाली लाली एकागे के ब्रांड अमबैसजर पूछे गया थे जो कि रोहित शर्मा है ठीक है ना और आज जो पूछी गई है करीना कपूर्ज की पूमा की ब्रांड अमबैसजर बिहार के मुख्यमंत्री नितिश कुमार तो ये सारे जो थे आप हमारा मुबाइल अप्लिकेशन नाउनलोड कर लीजे वहाँ पर आपको उसकी पीडिएफ मिल जाएक और हमारा उस नया चैनल है इस्पेशली आपकी आर्र भी एंटीबीसी प्रपरेशन के लिए बनाया गया है तो इसकी लिंक दी गई है आप जाकर के इसको सब्सक्र कर सकते हैं. Thank you.